दतिया जिले में कोरोना वाइरस तेजी से अपने पैर पसार रहा है अब रोजाना कोरोना पॉजिटिव केस सामने आ रहे हैं तो वहीं बीती राद जिला अस्पताल में 75 वर्षिय व्रद्द आवाम एसोशियेशन के अध्यक्ष सत्तार खान की मौत हो गई है व्रद्द की मौत के बाद डॉक्टर रोदैपुरिया ने जिला प्रशाशन कलेक्टर SDM एवं नगरपालेका को इस मौत की सूटना दी जिसके बाद नगरपालेका की कुछ कर्मचारी शब को सापधानी पूर्वक जिला अस्पताल से मौतक की घर लाए जहां कुछ देर परिजनों को मौत की अंतिम दर्शन कराने के बाद परिजनों में से केवल पांच व्यक्तियों को कपरिस्तान जाने के अनुमती स्वास्त बिवाग द्वारा दी गी इसके बाद मरतक के परिजनों की उपस्तिती में निगरपाले का अमले ने शब को सुपुद्रे खा किया तो बता दें इस से पहले जिला में चार कोरोना मौते हो चुगी है इसके लावा लगभग साथ सो व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं जिसमें लगभग देड़ सो एक्टिव केस है कुम्रे लगभग सत्तर वरस से अधिक है यूंकि दतिया की रहने वाले हैं वाज़कियरी खड़की के तीस तारीक में जो है उनको बत्ति किया गया उसके बाद में आवज्शक्ता के अनुसा रहने को बालियर रेफर किया गया लेकिन एक तारीक को दो पहर में कि यह गवालियर से उन्हें दतिया बापे साथ है इनको पुन्हें बरती कि करके प्रेंटेंसिब प्यरू में रखा गया था यहां पर कल रात्री में जैसे मैंने पहले खाकर लगभग साड़ा याराधिय के तरीक इनकी नक्ति हुई जिसकी सुचना हमने हैं सभी वरिष्ट अद्कारियों को कलेकर सब्तों एश्डियें नगरपांका के सीयों को दिये पुल्स विवस्ता के लिए भी आगरेट लिया है एश्डियेंस आप से और परिवार में कुछ लोगों के सेंपल रचुपे हैं बाखी के परिवार जनों के जो भी विए से और के लोगों में उन्तस आपल गलता राया है